बेमौसम बारिश, खेतों में खड़ी अफीम की फसल को भारी नुकसान। नमस्कार, मैं हूं रिया पिपलीवाल और आप देख रहे हैं digital news channel MP seven news, web and YouTube news channel. आप MP 7 NEWS चैनल को Subscribe जरूर करें। देखिए आज की विशेष बड़ी खबर। जी हां, नीमच जिले में मंगलवार रात बिजली की कड़कड़ाहट व बादलों की गड़गड़ाहट के साथ जोरदार बारिश हुई। झमाझम बारिश के बीच आसमान से ओले भी गिरे। ओलावृष्टि होने से खेतों में खड़ी अफीम, गेहूं, चना सहित अन्य फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। मालवा मेवाड़ क्षेत्र के अफीम काश्तकारों की माने तो इन दिनों खेतों में अफीम की फसल अपने पूरे यौवन पर थी। ऐसी स्थिति में बारिश होने से भारी नुकसान पहुंचा है। अफीम किसान पहले ही सीपीएस पद्धति से परेशान हो रहे हैं। अब कुदरत ने भी किसानों पर दोहरी मार मार दी है। एक तरफ जहां किसान बजट से आस लगाकर बैठे थे, वहीं अब इन पर मुसीबत टूट गई है। नीमच, मंदसौर व चित्तौड़ जिले में अधिक नुकसान हुआ है। अफीम किसानों ने बताया है कि मंगलवार को तेज हुई बारिश से किसानों को भारी नुकसान पहुंचा है। किसानों के मुंह में आया हुआ निवाला भी छिन गया है। अफीम की फसल में चीरा लगाने का कार्य शुरू ही हुआ था कि बारिश ने किसानों को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। बेमौसम हुई बारिश से अफीम पूरी तरह से धुल गई। वहीं ओलावृष्टि होने से खेतों में खड़ी फसलें आड़ी हो गई। वहीं राजस्थान में भी अफीम की फसल को भारी नुकसान पहुंचा है। काश्तकारों के माथे पर उभरी चिंता की लकीरें। बारिश व ओलावृष्टि से अफीम काश्तकारों को बड़ा नुकसान हुआ है। एमपी व राजस्थान के कई गांवों के काश्तकारों के माथे पर चिंता की लकीरें उभर आई हैं। दिन में चीरा लगाए डोडे से अफीम का दूध जमना शुरू हुआ ही था कि इस तेज बारिश से अफीम पानी के साथ धुलकर खत्म हो गई है। इसके अलावा तेज आंधी से खेतों में खड़ी अफीम की फसल भी चौपट हो गई है। किसानों ने आधी रात में फसल को बचाने के लिए जतन किए, लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी। बम्बोरी गांव में मंगलवार दोपहर तीन से चार बजे के बीच अचानक मौसम का मिजाज बदला और बेमौसम ओलावृष्टि व तेज हवा के साथ बारिश शुरू हुई। बादलों की गड़गड़ाहट के साथ ओलावृष्टि का दौर करीब पंद्रह मिनट तक चला, जिससे सड़कों एवं खेतों में सफेद चादर सी बिछ गई, जिसके चलते किसानों की समस्या बढ़ने व चिंता सताने लगी। किसानों ने बताया कि बेमौसम हुई बारिश से खेतों में खड़ी किसानों की मेहनत पूरी तरह से बर्बाद हो गई है। बेमौसम हुई बारिश व ओलावृष्टि से नीमच, मंदसौर व चित्तौड़गढ़ जिले के हजारों गांवों में किसानों को नुकसान पहुंचा है।
नीमच जिले के जीरन, रेवली, देवली, मंदसौर जिले के पिपलिया मंडी, कुचड़ोद व चित्तौड़गढ़ जिले के छोटी सादड़ी, बम्बोरी सहित अन्य क्षेत्रों में खेतों में खड़ी अफीम, गेहूं, चना, धनिया सहित अन्य फसलों में नुकसान हुआ है। किसानों ने शासन से खेतों का सर्वे कराकर उचित मुआवजा देने की मांग की है। खबरों की अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 NEWS.